चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
लिनक्स Operating System से क्या किया जाता है? लिनक्स Operating System से प्रोग्रामिंग की जाती है, हैकर्स इस्तेमाल करते हैं। नॉर्मल लोगों के लिए तो लिनक्स Operating System होता ही नहीं है, हम लोग यही सुनते हैं। लेकिन आज मैं आपकी ये जो भी थिंकिंग है ना, इसको चेंज कर देने वाला हूं। आज मैं बात करने वाला हूं ZORIN OS के बारे में। ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि यूआई में बिल्कुल विंडोज की तरह दिखता है। ये पर्सनल कंप्यूटर्स में इंस्टॉल करने के लिए बनाया गया है। ये कंपनी ये दावा करती है कि ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ये 15 साल पुराने कंप्यूटर में भी बहुत स्मूथ चलेगा। लिनक्स बेस्ड है तो वायरस का कोई खतरा नहीं है, और उसी चीज़ पर यह बना हुआ है जो चीज़ इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में चलती है या जो यूएस डिफेंस डिपार्टमेंट में जो ऑपरेटिंग सिस्टम्स चलते हैं, लिनक्स चलते हैं, उसी बुनियाद पर या उसी फाउंडेशन पर यह बनी हुई है। लिनक्स, उबंटू, काले लिनक्स, इसके बारे में बहुत बार हम बात कर चुके हैं पहले भी। वायरसेस और malware का खतरा बिल्कुल भी नहीं रहता, अब तो इनके लिए बहुत सारे सॉफ्टवेयर भी आ चुके हैं। अब इस चीज को चेक करने के लिए मैं एक 10 साल पुराना कंप्यूटर आपके सामने लेके आया हूं। जी हाँ, ये कंप्यूटर 2012 के शायद आसपास लॉन्च हुआ था। इसका नाम है Lenovo ThinkPad 430, T430 नाम है इसका। ये 2012 में लॉन्च हुआ था और ये काफ़ी पुराना हो चुका है। इसमें आई फाइव प्रोसेसर है, सेकंड जनरेशन, या बहुत पुराना, तो काफ़ी पुराना ये लैपटॉप हो चुका है, बहुत ही बल्कि है, आप देख सकते हो। इन लैपटॉप्स की खास बात ये है कि ये नासा के साइंटिस्ट इसे इस्तेमाल करते हैं और ये लैपटॉप ये भी साबित हुआ है कि ये कॉस्मिक रेज को भी झेल पाए हैं, तो वो काफ़ी रगेड लैपटॉप होते हैं। लेकिन हार्डवेयर वाइज देखा जाए तो ये काफ़ी अभी आउटडेटेड हो चुके हैं। लेकिन मैंने इसमें ZORIN OS install किया है। अब ZORIN OS की खास बात क्या-क्या होती है वो तो मैं आपको सिर्फ कहानी नहीं दिखाऊंगा, आज मैं इस लैपटॉप में उस ऑपरेटिंग सिस्टम को चला के भी दिखाने वाला हूं। तो फटाफट से मैं ऑन कर लेता हूं और इसे बूट कर लेता हूं। <laughs> जी हाँ, इसे बूट कर लेते हैं। ये मैंने खोल दिया यहाँ पर और मैं इसे बूट करूंगा। और इस बार मैं सोच रहा हूं कि इसका जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है वो भी आपको दिखा दूं। फिलहाल जब ये ऑन हो रहा है तो इसमें मैं वो नहीं कर सकता। देखिए थिंकपैड का वो आ गया। उसके बाद इसमें ओबीएस भी डल जाता है। मैं आपको बताऊं, लिनक्स के लिए बहुत सारे सॉफ्टवेयर आ गए। इसका यूआई देखोगे ना इस ऑपरेटिंग सिस्टम का, तो आपको मन नहीं करेगा विंडोज चलाने का, मैं सच बता रहा हूं। इसमें टर्मिनल देखने को मिलता है लिनक्स का, और वो सारी फंक्शनैलिटी मिलती है जो विंडोज में मिलती है। खास बात यह है कि ये फ्री है और ये ओपन सोर्स है। इतनी अच्छी इसकी सिक्योरिटी है और ये ओपन सोर्स है। आप खुद जाके इसे चेक कर सकते हैं। अगर आप सोर्स कोड पढ़ना जानते हैं तो आपको खुद पता चल जाएगा कि ये कितना सिक्योर है और कितना बढ़िया है। VLC media player, OBS, GIMP या जिम्प जो भी है, इमेज मैनिपुलेशन के सारे जितने भी सॉफ्टवेयर हैं सब आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे। इवन आप इसमें स्टीम से गेम भी खेल सकते हो। इनका एक प्रोफेशनल वर्जन भी, प्रो वर्जन भी, जिसमें सारे सॉफ्टवेयर और डले हुए आते हैं, बट मैंने ये फ्री वाला डाला है जो कि बहुत अच्छा है, ओपन सोर्स है, लिनक्स है, और क्या चाहिए। अब मैं इसमें आपको दिखाऊंगा, ज़ोरिन लिखा आता है ऐसे, देखिए ऐसे लिखा आता है ज़ोरिन। अब जैसे ये ऑन हो जाता है, जैसे ये बूट हो जाता है, तो इसका मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग, देखो कितनी प्यारी वेलकम मेन्यू है।
विंडोज से भी बेटर इसकी वेलकम स्क्रीन है, बहुत अच्छी लगी मुझे। तो आप देख सकते हो यहां पर इसका डेस्कटॉप ऐसा देखने को मिलता है। मैं बिल्कुल अंधेरे में अंधेरा कायम करके हूं ताकि आपकी पूरी नजर स्क्रीन पर रहे। तो यहां पर देख सकते हो एकदम स्टार्ट मेन्यू में एक्सेसरीज हैं, गेम्स हैं, ग्राफिक्स, इंटरनेट, ऑफिस। ऑफिस में क्या मिलता है? ऑफिस में इसमें आपको लिब्रे ऑफिस, ये जो भी बोलते हो आप, लाइबर, लिब्रे जो भी बोलते हो, लिब्रे ऑफिस मिलती है। ये मेरे ख्याल से फ्री सॉफ्टवेयर होता है और अपनी एमएस ऑफिस की जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह है वो आप इससे ओपन कर सकते हो विदाउट एनी प्रॉब्लम। अब इसे लिब्रे ऑफिस को ओपन कर देते हैं। यहां पर आप कुछ भी कर सकते हो, मतलब पॉसिबिलिटीज एंडलेस हैं। टर्मिनल तो मिलता ही है, लिब्रे ऑफिस से आप अपने ऑफिस के सारे काम कर सकते हो, मैंने आपको बता दिया। इसमें मायर फायरफॉक्स, सॉरी फायरफॉक्स प्रीलोडेड आता है। दिखा तो देखो ऑफिस खुल जाएगा यहाँ पर, देखिए ऑफिस खुल गया, तो सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह यहां से आप एडिट वगैरह कर सकते हो। मैं आपको इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य है कि मैं आपको बता सकूं कि जो काम आप विंडोज से कर सकते हो आप लिनक्स Operating System से भी कर सकते हो। ये ज्यादा सिक्योर है, ज्यादा लाइट वेट है। इसके लिए खास बात यह है कि सिक्योरिटी अपडेट बहुत जल्दी आते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट आते हैं, जबकि विंडोज में ऐसा नहीं होता। ठीक है, तो यहां पर आप देख लीजिए गेम्स में क्या-क्या मिलता है। आ, देखो ये माइन स्वीपर वगैरह, सुडोकू वगैरह मिलते हैं, नॉर्मल गेम्स हैं जो आप टाइम पास के लिए खेल सकते हैं, जो विंडोज में भी पहले से आते हैं। तो ये एक विंडोज के टक्कर का Operating System है ZORIN। तो अब यहां पर और क्या चीज देखने को मिलती है हमें, यूटिलिटीज में देखते हैं क्या मिलता है। यूटिलिटीज में archive manager, backups, calculator, character, disk usage analyser, disk, document scanner, document viewer, fonts, logs, password and key, screenshot, system monitor, terminal देखने को मिलता है। टर्मिनल ओपन करते हैं, भाई साहब लिनक्स का टर्मिनल और विंडोज का मजा एक साथ आपको मिल रहा है। ये कोई वीडियो स्पॉन्सर्ड नहीं है, ये फ्री सॉफ्टवेयर है, इसके लिए कोई पैसा नहीं देना पड़ता। ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, ओपन सोर्स को तो यार करना चाहिए। तो ये अब सॉफ्टवेयर वाली उसमें जाएं हम, तो यहां पर पूरा सॉफ्टवेयर की लिस्ट लग जाएगी, जो जो सॉफ्टवेयर आप इसमें डाल सकते हो। देखो भाई, ये सारे सॉफ्टवेयर आपने देखे होंगे या कईयों ने शायद देखे भी नहीं होंगे। फायरफॉक्स देखा होगा आपने, है ना। ऑडियो वीडियो के लिए देखते हैं कौन सा कौन सा है इसमें। ऑडियो वीडियो के लिए मैंने इसमें वीएलसी डाला हुआ है, मतलब डालने की, इंस्टॉल करने की कोशिश की थी, तो इसमें वीएलसी भी आता है। अभी यहाँ मेरा इंटरनेट, इंटरनेट कनेक्शन इतना स्टेबल है, देखो यहाँ पर आ गया, ऑडियो वीडियो का आ गया। ये देखो, ये देखो, ये देखो, देखो कितने सारे सॉफ्टवेयर है, और मजा भी आएगा अलग नए नए सॉफ्टवेयर को आपको चलाने में। ठीक है, चलो ये मिल गया। अब एक बात बताऊं, इसमें आप गेम्स भी खेल सकते हो। अगर आपका कंप्यूटर थोड़ा कैपेबल है तो आप स्टीम डाल के, स्टीम में जो भी गेम्स अवेलेबल हैं वो आप यहां पर खेल सकते हो बहुत आसानी से। ठीक है, आ, गेम्स देखते हैं यहां पर, गेम्स की भी कोई कमी नहीं है और सारे फ्री गेम्स मिलते हैं आपको, आराम से इंस्टॉल करो, खेलो, ब्राउजिंग कर सकते हो, आप ऑफिस का काम कर सकते हो, गेम खेल सकते हो, आप लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हो ओबीएस से। देखो ये सारे हैं गेम्स, बहुत तरह तरह के गेम हैं, आप इन्हें डालिए। बिल्कुल देखिए विंडो एकदम ऐसे, ओहो एकदम बिल्कुल विंडोज का उतार दिया एकदम, देख रहे हो। और यहाँ पर सेटिंग देखते हैं, इसकी सेटिंग वगैरह अगर करनी हो तो कैसे करने में होता है। आ, हाँ, सेटिंग्स पे जाते हैं। देखिए सेटिंग्स पर जाने के बाद, ओ वाह, बिल्कुल देख सकते हो मैक ओएस वाली फीलिंग दे रहा है ये। <laughs> वाट लगा दी विंडोज की। देख सकते हो आप साइड से sound, power, display, mouse, touch, mouse, touch pad, ये सारी चीज देखो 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 देखो, accessibility, users, default application, mouse, क्या बात कर रहे हो आप। लिनक्स इतना ऑसम है कि आप चाहें तो इसी वक्त, अगर आप एक नॉर्मल यूजर हैं तो इसी वक्त स्विच कर सकते हैं। वायरस का कोई लफड़ा नहीं, वायरस आएगा ही नहीं आपके पास, तो वायरस दूर दूर तक नहीं आएगा। रैंसमवेयर, वायरसेस, इन सबसे तो आप हमेशा दूर रहोगे और अपना काम सिक्योर तरीके से करते रहोगे। और मेरा लैपटॉप बिल्कुल ज़्यादा हीट दे ही नहीं रहा है, मतलब ये वैसे पुराना लैपटॉप है, इसमें कुछ भी अगर टास्क करते हैं विंडोज़ में बहुत हीट फेंकता है, अभी हीट फेंक ही नहीं रहा, दैट मीन्स ये गर्म नहीं हो रहा, बहुत लाइट वेट। वाह। और देखते हैं इसमें और क्या क्या है, ग्राफिक्स में क्या क्या दिया हुआ है। ओह, इमेज मैनिपुलेशन का दिया हुआ है, जो मैंने आपको बताया ना, गिम्प जिम्प जो भी है वो दिया हुआ है। मतलब ये देखो, फोटोशॉप की जगह ये इस्तेमाल कर सकते हो आप, ये फ्री मिल जाता है, इसके लिए कोई पैसे देने के लिए, क्रैक व्रैक का कोई लफड़ा ही नहीं। मैंने एक वीडियो में बताया था ना आपको कि क्रैक वैक नहीं करना चाहिए, देखो फ्री सॉफ्टवेयर है और ये तो विंडोज के लिए भी आता है, फ्री सॉफ्टवेयर है, इसमें कोई क्रैकिंग नहीं, फुल वर्जन मिलता है हमेशा के लिए, इसमें आप एडिटिंग कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। It is amazing man, it is amazing. और मेरे ख्याल से ये बैटरी भी कम लेता होगा, तो लैपटॉप की बैटरी अगर पुरानी हो गई है तो भी बहुत अच्छी बात है, तब भी ये बहुत अच्छा वो दे देगा। वाह, देखते हैं रिकॉर्डिंग चल रही है, हाँ रिकॉर्डिंग चल रही है, पूरा ओबीएस चल रहा है यार, वाह। <laughs> तो ये मैं आपको बोलना चाहता हूँ। अभी और कुछ चीज़ इसमें देखते हैं हम, आ, और क्या देखें इसमें, हम सिस्टम टूल्स में जाके देखते हैं कि हमें क्या क्या मिलता है। और इसमें जैसे ही मैं अकाउंट वगैरह बना सकते हैं वैसे अकाउंट बना सकते हो, मतलब सागर का अकाउंट बनाया हुआ है, देखो ये रहा, फिंगरप्रिंट लॉगिन भी है इसमें, अगर आप वो सपोर्ट कराना चाहते हो तो। ऑनलाइन अकाउंट्स, एक और अच्छी बात है इस सॉफ्टवेयर की, आप अपने फ़ोन को डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हो, सिंक्रोनाइज कर सकते हो, कॉन्टैक्ट, म्यूजिक, वो सब सिंक्रोनाइज कर सकते हो। तो ये बहुत ही अलग अच्छी बात है। हंड्रेड लैंग्वेजेस का सपोर्ट मिलता है इसमें आपको, दुनिया की सौ भाषाओं में आप इस ऑपरेटिंग सिस्टम को इस्तेमाल कर सकते हो। अपने जीमेल को, अपने मेल को डायरेक्ट इसमें, जैसे फोन में सिंक्रोनाइज करते हो, फोन में ऐड करते हो, ऐसे कर सकते हो। देखो गूगल, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट लिखकर ये सारी चीजें इसमें आपको देखने को मिलती हैं। शेयरिंग के लिए बात करें तो भाई स्क्रीन शेयरिंग है, मीडिया शेयरिंग है। डिस्प्ले की बात करें तो ओरिएंटेशन, रेजोल्यूशन वगैरह चेंज कर सकते हो, कीबोर्ड शॉर्टकट्स, प्रिंटर ऐड कर सकते हो, रिमूवेबल मीडिया, कलर वगैरह बदल सकते हो, लैपटॉप स्क्रीन के लिए कर सकते हो, उसको हटा सकते हो तो ये थोड़ा कलर स्क्रीन इसकी चेंज हो जाएगी। रीजनल लैंग्वेज आप देख सकते हो, लैंग्वेज अभी मैंने इंग्लिश यूएस की हुई है, आप चाहें तो दूसरी लैंग्वेज शायद हिंदी हिंदी को भी सपोर्ट करता है ये, फॉर्मेट्स इंडिया है, इंडिया है, बहुत अच्छी बात है। एक्सेसिबिलिटी, ये सारी चीज़ें, यूजर्स अलग अलग यूजर ऐड किए जा सकते हैं, पासवर्ड प्रोटेक्शन और फिंगरप्रिंट प्रोटेक्शन भी आपको देखने को मिलता है। तो मेरे दोस्त, जब इतनी सारी चीज़ें आपको लिनक्स में मिलेगी तो आप एक क्रैक्ड विंडोज़ क्यों इस्तेमाल करते हो? अगर आपके पास, अब मैं इसका एक कंक्लूजन देता हूँ, देखो भाई ये टर्मिनल वगैरह खुल गया, ये किन लोगों के लिए बेटर हो सकता है? ये उन लोगों के लिए हो सकता है जो थोड़ा टेक में भी हैं, थोड़ा साइबर सिक्योरिटी में भी हैं, और उनको एक ऐसा कंप्यूटर भी चाहिए जो भाई नॉर्मल रोजमर्रा के काम कर सके और थोड़ा सा होम कंप्यूटर जैसा दिखे, तो उन लोगों के लिए तो ये वरदान है। और इसमें अपडेट्स फ्री आते हैं, वाह।
अब म्यूजिक वगैरह इसमें होंगे नहीं। ज़ोरिन अपीयरेंस देखते हैं, मतलब लुक वाइज इसमें और क्या चेंज किया जा सकता है। देखो इसकी ये मेन्यू वगैरह ये सब चेंज की जा सकती है, बड़ी छोटी ये सब की जा सकती है। वाह, ओ ओ वाह, मतलब ऐसे ओपन कर सकते हो आप। और इसका लुक आप ऐसे भी कर सकते हो, ये साइड में, ये ऊपर से नजर आएगा, फिर ऐसे करोगे तो फिर ऐसे नजर आएगा। अमेजिंग। ओ ये विंडो, ओ अच्छा, और ऐसे करेंगे तो, तो ये नीचे आ जाएगा जैसे विंडोज खुलती है। तो ये इसका, अब मेरे ओपिनियन ये है कि भाई आपको ये एक बार ज़रूर ट्राई करना चाहिए, फ्री मिल जाता है। इसको इंस्टॉल कैसे करना है, पेन ड्राइव में जैसे बूट ड्राइव बनाते हो विंडोज इंस्टॉल करने के लिए, ऐसे ही विन थर्टी टू डिस्क इमेजर से एक इसका आई एस ओ डाउनलोड कर लो, फ्री मिल जाएगा। सिक्सटीन वर्जन चल रहा है शायद ज़ोरिन का भी, तो उसे डाउनलोड कर लो। उसके बाद उसका आई एस ओ डाउनलोड कर लो और विन थर्टी टू डिस्क इमेजर से उस इमेज को अपने एक पेन ड्राइव में, जो कि एक अलग हो, जो क्योंकि फॉर्मेट हो जाता है पूरा, तो उसमें आप डाल लो और डालने के बाद इसमें करके उस उससे मीडिया से, मतलब कि उस पेन ड्राइव से बूट कर लो लैपटॉप में, एंड देन नॉर्मली आप ZORIN OPERATING SYSTEM को इंस्टॉल कर सकते हैं। थोड़ा सा पार्टीशन वगैरह और हार्ड डिस्क वगैरह की थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए, दैट्स इट। उसके बाद आप इस प्योर लिनक्स का मज़ा ले सकते हो। खास बात यह है कि उबंटू का हाथ है इसमें, लिनक्स फाउंडेशन या डिफेंस डिपार्टमेंट, पता है यार यूएस के डिफेंस डिपार्टमेंट कितना सिक्योर होता है, अगर वो चला रहा है लिनक्स मीन्स बहुत सिक्योर है। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, नासा, ये सारे लोग इसे चला रहे हैं, वायरस, malware, इन सब का कोई लफड़ा नहीं। तो फिर आप क्यों नहीं चला रहे? आपको चलाना चाहिए, बट ट्राई जरूर करो और uh, मुझे बताओ कि आपको कैसा लगा ये ऑपरेटिंग सिस्टम। ये एक छोटा सा रिव्यू था ZORIN OPERATING SYSTEM का, जो कि लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है। हम्म, वाह, और देखते हैं भाई, मैं और इस पर थोड़ा सा रिसर्च करता हूँ और फिर इसके ऊपर और एक और वीडियो बनाऊंगा और बताऊंगा कि इसमें गेमिंग कैसे कर सकते हैं मेरे पुराने लैपटॉप में, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और एथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन एथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं जो आसान भाषा में आपको एथिकल हैकिंग सिखा देंगे, ठीक है। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। <laughs> मिलता ही हूं। बाय बाय, टाटा।